नमो नमः बच्चों, मैं हेमा धूत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे संस्कृत के इस क्लास में। आप देख रहे हैं आस विद्यालय और आस विद्यालय के द्वारा आपको मैं पढ़ा रही हूँ संस्कृत विषय। संस्कृत विषय सीबीएसई का आठवीं कक्षा का आज हम ये पाठ करने जा रहे हैं और हमारे पाठ का नाम है सावित्रीबाई फुले। यह ग्यारहवां पाठ है इस हमारे सेशन का, एट्थ स्टैंडर्ड का, और हमारा सेशन नंबर है, एक्चुअल सेशन नंबर है सत्तावन, लेकिन इस चैप्टर का हम ये सेकंड सेशन कर रहे हैं। इस पाठ में हमने पिछले सेशन में सावित्रीबाई फुले के जीवनी के ऊपर जो शुरुआत में हमने पढ़ा था उसके बारे में एक छोटा सा रिकैप हम करेंगे आज। सावित्रीबाई फुले एक आ, आ, स्त्री, भारत महाराष्ट्र की पहली स्त्री शिक्षिका रही है और उन्होंने एक पहली महिलाओं के लिए पहली पाठशाला जो है, विद्यालय, पहली स्कूल महिलाओं के लिए खोली है। उसके साथ ही उन्होंने समाज सुधार में भी काफी, समाज सुधारक के रूप में भी काफी काम किया है। जो विधवा स्त्रियों का जो मुंडन किया जाता था उसके खिलाफ वे लड़ी है। जो समाज में कुरीतियां हमारी जो चलती है उसके लिए वे लड़ी है। उस ये सब जो लड़े थे, वो जब उन्होंने लड़ाई की इन सब के लिए, तो उन्हें काफी प्रताड़ना सहनी पड़ी दूसरे लोगों से, दूसरे समाज के लोगों से, और ये सब उन्होंने हंसते हंसते सहा, सारी प्रताड़ना उन्होंने हंसते हंसते सही है। तो इसके बारे में हम एक पिछले चैप्टर का जो एक रिकैप है वो हम बता देते हैं। एक स्कूल का फोटो दिया गया था जिसमें कुछ बच्चे, लड़कियां पढ़ रही थी और सावित्रीबाई फुले वहां पर किताब लेके जा रही थी, लेकिन कुछ बच्चे जो है उनके ऊपर धूल मिट्टी कंकड़ पत्थर फेंक रहे थे। लेकिन इतना सब होने के बावजूद सावित्रीबाई फुले जो है टस से मस नहीं हुई, हंसते खेलते हुए गए और एकदम आनंद से उन्होंने पढ़ाया लिखाया बच्चों को, बिल्कुल गुस्सा नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि उन्हें पता है ये सब तो जब भी समाज में कोई भी नई चीज चलती है, अच्छी चीज चलती है, तो उसके लिए समाज में अपोज करने वाले पहले आते हैं, सहायक करने वाले तो बाद में आते हैं, अपोज करने वाले पहले आते हैं। जब वे नौ वर्ष की थी, केवल नौ वर्ष की थी, तब उनकी शादी हो गई थी ज्योतिबा फुले के साथ में, क्योंकि ज्योतिबा फुले स्वयं एक स्त्री शिक्षा के कट्टर सहायक थे, समर्थक थे, तो इस वजह से उन्हें भी बहुत ही ताकत मिली और ये उत्साह जो उनके अंदर जागा कि और उन्हें पढ़ना है, वे पढ़ाई कर सकते हैं, ये और अच्छे से जागृत हुआ उनका। और फिर उसके बाद में उन्होंने इंग्लिश की पढ़ाई भी, इंग्लिश में भी अध्ययन किया, इंग्लिश सीखी उन्होंने, अंग्रेजी भाषा सीखी। और उसके बाद में जब वे सावित्रीबाई फुले जब लड़कियों को पढ़ाने जाती थी तो उन्हें लोगों का बहुत सामना करना पड़ता था, लोग उनके ऊपर कीचड़ धूल मिट्टी फेंकते थे, लेकिन फिर भी वे गए। जब सावित्रीबाई फुले केवल सत्रह साल के थे, केवल सत्रह साल के थे अठारह सौ अड़तालीस में, तब उन्होंने लड़कियों के लिए पहली स्कूल खोली। अठारह सौ इक्यावन में उन्होंने एक और स्कूल खोली। यह उन लड़कियों के लिए थे जो समाज में नीची जाति के बच्चे थे, तो उनको बड़ी स्कूलों में दाखिला नहीं मिलता था, तो उनके लिए उन्होंने अलग से स्कूल खोली। यही नहीं, उन्होंने जो विधवा स्त्री हो, विधवा स्त्री होती है उनका जो सर मुंडन होता है उसके लिए भी उन्होंने नाइयों से बातचीत की और इसका फलस्वरूप यह हुआ कि कुछ नाई जो है उन्होंने इस रूढ़ी में भाग लेने से मना कर दिया, इस रूढ़ी का हिस्सा बनने से उन्होंने मना कर दिया कि अब किसी भी विधवा स्त्री का वह सिर मुंडन नहीं करेंगे। उसके अलावा उन्होंने जो नीचे जाति के लोगों को पानी भरने की तकलीफ होती थी, जो उनके लिए कुएं से, नॉर्मल कुएं से उनको पानी नहीं ले जाने दिया जाता था, तो ऐसी स्त्रियों को वे अपने घर ले गई और घर के पास का जो तालाब था उन्होंने वहां दिखाया उन्हें कि आप यहाँ से जब चाहे जितना चाहे पानी ले जा सकते हैं, यहाँ पे कोई आपका धर्म नहीं पूछेगा, कोई जात नहीं पूछेगा। तो इस तरह से यह पता चलता है कि वो किस तरह से सभी को समान नजरों से देखते थे। कोई भी जाति, जाति को ऊंची या नीची सभी इंसान होते हैं, तो ये तो हम जानते हैं, हम पढ़े लिखे हैं, हम जानते हैं सभी इक्वल है। लेकिन कुछ लोग हैं पुराने जो आज भी ये सोचते हैं कि ये नीची जाति का है, ये ऊंची जाति का है। जाति बिरादरी कुछ नहीं होती है, ये सब इंसानों के बनाए गए हैं अपने सुविधाओं के लिए, अपने फायदे के लिए। तो ये जो चीज है इनके खिलाफ सावित्रीबाई फुले लड़े। यहाँ तक हमने पिछले सेशन में किया था, अब हम आगे बढ़ेंगे इस सेशन में। महिला सेवा मंडल, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह इत्यादीना संस्थाना स्थापनायां फुले दंपत्योः अवदानम महत्वपूर्णम। अर्थात जो महिला सेवा मंडल है, जो महिलाओं के लिए सेवा करती है, शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह, उस वक्त लड़कियों लड़कियां अगर पैदा होती थी तो उनकी हत्या कर दी जाती थी, तो शिशु हत्या प्रतिबंधक गृह ऐसा एक उन्होंने घर बनाया, घर मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसमें शिशु हत्या पर प्रतिबंध लगाया जाए कि कोई भी शिशु की हत्या ना करे। और ऐसे कई संस्था थे समाज सुधारने के लिए। ऐसे संस्थाओं को दोनों ही पति पत्नी फुले दंपत्योः, अर्थात जो सावित्रीबाई फुले और ज्योतिबा फुले, दंपत्यो यानी पति पत्नी, दोनों ही मिलकर अवदानम महत्वपूर्णम यानी उन दोनों का ही जो अनुदा, अन, अनुदान रहा है उसमें वो बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है। सत्यशोधक मंडलस्य गतिविधिषु अपि सावित्री अतीव सक्रिया आसीत्। सत्यशोधक नाम का जो मंडल है उसके अंदर भी उनके जो भी गतिविधियां हैं उनके अंदर भी सावित्रीबाई फुले काफी जो है सक्रिय थे, यानी एक्टिव थे।
अस्य मंडलस्य उद्देश्यम आसीत् उत्पीडितानां समुदायानां स्वाधीन स्वाधिकारान् प्रति जागरणम् इति। इनका ये जो भी मंडल थे, इनका एकमात्र उद्देश्य यही था कि जितने भी उत्पीड़ित लोग हैं, जितने भी उत्पीड़ित लोग हैं, ये जो नीची जाति के लोग हैं जिन्हें उत्पीड़ना सहन करनी पड़ती है, तो इन समुदाय के लोगों को उनका जो अधिकार है वो उनको उनके प्रति जागरूक करना कि क्यों सहन करे, अपने अधिकारों का फायदा उठाए, सवाल करे। तो इस तरह से इनका यह कार्य बहुत अच्छा कार्य इनका रहा है। उत्पीड़ित नाम सताए गए का यह शब्दार्थ है। सावित्री अनेकाः संस्था प्रशासन कौशलेन संचालित। सावित्रीबाई जो है ऐसे अनेक सारी संस्थाएं जो है एकदम प्रशासन जो एडमिनिस्ट्रेशन बोलते हैं ना, एकदम प्रॉपरली कौशलेन संचालितवती, मतलब एकदम कौशलता से स्किलफुली सब संचालित करती थी। संचालित यानी चलाना। दुर्भिक्ष काले प्लेग काले च सा पीड़ित जनानाम आश्रंतम अविरतम च सेवाम अकरोत। दुर्भिक्ष काले अर्थात जब सूखा पड़ता था और प्लेग काले जब प्लेग की महामारी वहां फैली थी, तो उस वक्त वे पीड़ित जनानाम अश्रांतम अविरतम च सेवाम अकरोत, पीड़ित जनों की वो बिना रुके बिना थके सेवा करती रहती थी। अश्रांतम यानी बिना थके, अविरतम निरंतर उनकी सेवा करती रहती थी। जो दीन दुखी लोग थे, पीड़ित लोग थे, जो सूखे के कारण या महामारी प्लेग की महामारी के कारण परेशानी में थे, ऐसे लोगों की वे सहायता बिना थके बिना रुके निरंतर करती रहती थी। सहायता सामग्री व्यवस्थाएं सर्वथा प्रशासम अकरोत। वे हर तरह की सहायता की सामग्री या जो भी व्यवस्था चाहिए लोगों को, हेल्प चाहिए, वो सब का सब अपने निरंतर प्रयासों से उन तक पहुंचाती थी। महारोग प्रसार काले सेवारता सा स्वयं असाध्य रोगेण ग्रस्ता। तो जब ये प्लेग की महामारी चली थी पुणे में, जब महारोग पूरा फैल चुका था, प्रसारेण प्रसार काल पूरा फैल चुका था, उस वक्त लोगों की सेवा करते करते उन्हें भी यह रोग लग गया। तो यह रोग अठारह सौ सत्तानवे तमे ख्रीस्ताब्दे निधनम गता। तो इसी रोग के कारण अठारह सौ सत्तानवे में उनका जो है निधन हो गया था। अश्रांतम यानी बिना थके हुए। साहित्य रचनाया अपि सावित्री महीयते, यानी साहित्य की रचना में भी, साहित्य यानी जो किताबें लिखना करना होता है, कोई भी साहित्य नॉलेज जो है उनमें भी सावित्री जो है काफी एकदम बढ़ बढ़ चढ़कर आगे रहती थी सावित्रीबाई। तस्याः काव्य संकलनम संकलन द्वय वर्तते, यानी कि उनके दो काव्य संकलन थे।
काव्य फुले सुबोध सुबोध रत्नाकर, एक है काव्य फुले और दूसरा है सुबोध रत्नाकर चेती, यानी ये दो उनके काव्य संकलन थे। भारत देशे महिलोत्थानस्य गहनावबोधाय सावित्री महोदयायाः जीवन चरितम अवश्यम अध्येतव्यम। इसीलिए कहते हैं कि भारत देश में महिलाओं के लिए जितने भी, अगर आप महिलाओं के बारे में गहराई से समझना चाहते हैं तो सावित्री महोदय इनके बारे में, इनकी जीवनी के बारे में आपको अवश्य ही अध्याय करना चाहिए। तो महिते महीयते यानी बढ़ चढ़कर है, यानी कि वो रच जो साहित्य रचना भी जो है वो भी बढ़ चढ़कर ही थी उनकी, काफी अच्छी थी साहित्य रचना। पद्यबद्धम यानी कविता के रूप में, गहनावबोधाय गहराई से समझने के लिए, then गहन अवबोधाय ये तो उसको दिया गया है। अब हम चैप्टर तो हमारा खत्म हो चुका है, अब हम कर रहे हैं शब्दार्थ है इसके। आदाय लेकर, प्रस्तर खंडाना पत्थर के टुकड़ों को, सविनोदम हंसी मजाक के साथ, आलपंती बात करती हुई, अजायत पैदा हुई, अभिहितौ कहे गए हैं, परिणीता ब्याही गई, अस्पृश्यता अस्पृश्यतया छुआछूत के कारण, प्रारब्ध आरंभ किया, प्रताड़नशीला नाम प्रताड़ित करने वाली, निराकरणाय दूर करने के लिए, रूढ़ो रूढ़ी में या रिवाज में, शीर्ण फटा पुराना या चिथड़ा, पातुम पीने के लिए, सोढ़ुम सहने में, उत्पीड़िता नाम सताए गए का, अश्रांतम बिना थके हुए, मह्यते बढ़ चढ़कर हैं, पदबद्धम कविता के रूप में, गहनावबोधाय यानी गहन और प्लस अवबोधाय गहराई से समझने के लिए। ये हमने सारे के सारे जो शब्दार्थ हैं हमने ऑलरेडी चैप्टर के साथ साथ में किए हुए हैं, इसीलिए मैंने वन टाइम ही रीडिंग की है। अगला जो है अब हमारा अभ्यास कृत यहाँ से शुरू हो गया है। पहला प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। नीचे दिए गए प्रश्नों के हमें उत्तर लिखने हैं। अब यह वन वर्ड एक पद का उत्तर नहीं है। पहला प्रश्न, महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका का आसीत्? महाराष्ट्र की प्रथमा महिला शिक्षिका कौन थी? महाराष्ट्रस्य प्रथमा महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले आसीत्।
अगला प्रश्न, कस्य समुदायस्य बालिकानां कृते सावित्री अपरं विद्यालयं प्रारब्धवती? यानी किस समुदाय के लड़कियों के लिए सावित्रीबाई ने अलग से विद्यालय खोला, शुरुआत की? तो उन्होंने अस्पृश्यत्वात् तिरस्कृतस्य समुदायस्य, यानी जो अस्पृश्य है, जो तिरस्कृत समुदाय है, उनके बालिकों के लिए कृते सावित्री अपरम विद्यालयं प्रारब्धवती, है ना। जो अस्पृश्य लोग होते हैं और जो तिरस्कृत लोग होते हैं उन बच्चों के, उन लोगों के लड़कियों के लिए अस्पृश्यत्वात् तिरस्कृतस्य समुदायस्य बालिकानां कृते सावित्री अपरम विद्यालयं प्रारब्धवती। कीदृशीना कुरीतिना सावित्री विरोधम अकरोत्? मतलब सावित्रीबाई जो है कौन से रीतियों का अवरोध करते थे, कौन से सामाजिक कुरीतिना सावित्री विरोधम अकरोत्। ये यहाँ पर मैं ले लेती हूँ ऊपर, if you can see, सामाजिक कुरीतिना सावित्री अवरोधम अकरोत्, जो भी सामाजिक कुरीति है उनके खिलाफ सावित्रीबाई जो है अवरोध करती थी। तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा चौथा है, किमर्थ शीर्ण वस्त्रावृतां वृताः नार्यः कूपात जलम ग्रहीतुं वारिताः, यानी कि जो कौन थे वो शीर्ण वस्त्र वृताः नार्यः कूपात जलम गृहीता वारित। निम्न जातिषु कौन थी वो शीर्ण वस्त्र वाली? निम्न जातिषु जन्म कारणात्, है ना, जो क्योंकि वो छोटी जाति में उनका जन्म हुआ था। निम्न जातिषु छोटी जाति में जन्म कारणात् जन्म होने के कारण शीर्ण वस्त्रावृताः नार्यः कूपात जलः गृहीतु वारिताः, वे वहां पर जल आ, उनको वहां से लेने के लिए मना कर दिया गया था। क्यों? क्योंकि वे निम्न छोटी जाति के लोग थे। सावित्र्याः मृत्यु कथम अभवत? सावित्री की मृत्यु कैसे हुई? महारोग प्रसार काले सेवारत सावित्री स्वयमेतेन असाध्य रोगेण ग्रस्ता सती तस्या मृत्युः अभवत। यानी महारोग प्रसार के काल में उस वक्त सेवा करते समय स्वयं सावित्रीबाई को भी यह रोग लग गया था और उसी से यह ग्रस्त होकर उनको मृत्यु प्राप्त हुई थी, वे मर मर गए थे। अगला प्रश्न हमारा, तस्याः द्वयोः काव्य संकलनों नामानि के, मतलब उनके जो दो काव्य संकलन है उनके नाम क्या है? पहला तस्याः द्वयोः काव्य संकलनोः नामनि यथा, यानी उनके दोनों काव्य संकलनों का नाम जो है, पहला है काव्य फुले, दूसरा है सुबोध रत्नाकरश्च, यानी एक पहला है काव्य फुले और दूसरा है सुबोध रत्नाकर। इस तरह से उनके दो।
तस्याः द्वयोः काव्य संकलनयोः नामनि यथा काव्यफुले सुबोधरत्नाकरश्च, ये उनके दो काव्य संकलनों के नाम है। So what did we learn today बच्चों, आज हमने क्या सीखा? आज हमने सावित्रीबाई फुले की जीवनी के बारे में जो छोटा सा चैप्टर हमारा जो बाकी रह गया था उसके बारे में पढ़ा और उसके बाद में हमने इसके शब्दार्थ किए और इसका हमने वन लाइन आंसर्स किए हैं। तो इसके साथ ही हमारा आज का ये सेशन भी यही खत्म होता है। अगले सेशन में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ दिन।